दोस्तों, हाल ही में इन्फोसिस की तरफ से एक बड़ी अपडेट आते हुए देखने मिल रही है। इन्फोसिस के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो है वो प्रवीण राव, वो रिटायर होने के लिए अभी इसको छोड़ने वाले हैं ऑर्गेनाइजेशन को। तो दोस्तों ये भी एक बड़ी अपडेट है जो कंपनी से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए। अभी कोई नया जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने, सीईओ ने, इन्होंने बताया है कि मिस्टर राव जी अभी सीनियर लेवल के रोल्स पर थे एंड उनके ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारी थी। अभी जो उनके लेवल पर आएगा, क्या वो ये सारी जिम्मेदारी अचीव कर पाएगा या संभाल पाएगा या नहीं, वो क्वेश्चन अभी लगा पड़ा है। एंड जब भी कोई आएगा एंड कोई आने का न्यूज़ आएगी वो हम पहुंचा देंगे। लेकिन ये अपडेट आपको पता होना चाहिए कि इनके चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर यानी हमारे ये, ये देखिए इन्फोसिस के जो सीईओ है ना सलील पारेख, उन्होंने क्या कहा है कि ये जो है this will be the full last full quarter before Praveen and retires. तो ये एक लास्ट फुल क्वार्टर रहेगा जिसके अंदर प्रवीण मिस्टर प्रवीण जी रिटायर होंगे। एंड ये न्यू फ्यूचर में ये आने वाले फ्यूचर वीक्स के अंदर बता देंगे कि अभी आने वाले टाइम में इनका रिप्लेसमेंट कौन होगा। सो दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ी अपडेट होगी इन्फोसिस के तरफ से, क्योंकि देखिए कभी भी टॉप लेवल के डायरेक्टर्स या फिर मैनेजर्स जब भी चेंज होते हैं तभी जो हमारे कंपनी है उसके अंदर इंपैक्ट डेफिनेटली आता है। अगर हम बात करें हमारी दूसरी अपडेट की तरफ तो इन्फोसिस ने क्वार्टर टू के रिजल्ट पेश किए एंड रिजल्ट के अंदर नेट प्रॉफिट के अंदर 11% की ईयर ऑन ईयर जंप आई जो है 5421 करोड़। दोस्तों ये अच्छे रिजल्ट है इन्फोसिस की तरफ से, थोड़ा सा हमें प्रेशर देखने मिल रहा है, लेकिन अगर हम देखें तो आज stellar performance and robust growth outlook continue. और इन्फोसिस ने क्या कहा है, जो second largest IT service company है अभी इंडिया में करंटली, उनका जो सेल्स प्रॉफिट आया है कंसोलिडेटरी प्रॉफिट 5421 करोड़ आया है और जो सितंबर क्वार्टर के एंड तक। और अगर आप देखो तो नेट प्रॉफिट के अंदर 11% की उछाल, और फिर यहाँ पर अगर हम कंपेयर करें इनके फोर पॉइंट फोर प्रतिशत की उछाल है जो हम जून क्वार्टर से कंपेयर करें तो। और फिर अगर हम बात करें इनके जो अडॉप्शन ऑफ डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन है उसकी वजह से इनके जो ईयर ऑन ईयर के अंदर जो रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ आई है वो आप देख सकते हो 15 एंड 18% की रिस्पेक्टिवली ग्रोथ आई है। एंड अगर हम देखें तो इनकी जो पार्टनरशिप हुई थी हमारे डैमर, डैमलर एजी के साथ, the this partnership Daimler AG will transform it its IT operating model and infrastructure landscape across. So दोस्तों ये भी न्यूज़ हमने कवर की थी कि इनकी किस तरह से पार्टनरशिप हुई थी एंड आने वाले टाइम में कितना अमाउंट इनके, इनके खाते में आने वाला है। और दोस्तों देखो ये भी अपडेट हो चुका है, 3.2 बिलियन डॉलर्स की पूरी डील हो चुकी है एंड आने वाले टाइम में दोनों कंपनीज जो जायंट कंपनीज है इन्फोसिस प्लस डैमलर दोनों को फ़ायदा हमें होते हुए देखने मिल रहा है। अगर हम बात करें रेवेन्यू और क्वार्टर सीक्वेंशियल ग्रोथ क्वार्टर ऑन क्वार्टर की देख ले तो वो भी आप ही के सामने आप यहाँ पर पढ़ के इसको पॉज करके पढ़ सकते हो। थर्टी थाउज़ेंड करोड़ के आसपास की जो रेवेन्यू है उसके अंदर ग्रोथ आई है। प्लस हम बात करें इन्फोसिस ने हमारे क्वार्टर टू के रिजल्ट्स भी डिक्लेयर की है। पंद्रह रुपये प्रति शेयर का आपको डिविडेंड मिलेगा। डिविडेंड पेमेंट और डिविडेंड रिकॉर्ड डेट भी आपके स्क्रीन के सामने, तो उसको आप नोट करके चल सकते हो। सत्ताईस अक्टूबर को इसका रिकॉर्ड डेट देखने मिल रही है। सत्ताईस अक्टूबर को रिकॉर्ड डेट है, इसका मतलब हमें पच्चीस अक्टूबर के पहले पहले स्टॉक को लेना होगा, तो आप डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाओगे और दस नवंबर के आपके अकाउंट के अंदर डिविडेंड क्रेडिट भी हो जाएगा। सो दोस्तों माइंडट्री, विप्रो एंड इन्फोसिस तीनों ने हमें डिविडेंड देते हुए देखने मिला है एंड सारी जो भी अपडेट्स है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू अपडेट हो चुकी है। एंड यूट्यूब चैनल के थ्रू अगर आपको माइंडट्री और विप्रो का देखना है तो आप देख लेना। लेकिन अगर हम देखें तो रेवेन्यू गाइडेंस जो रिवाइज्ड हो चुकी है वो चौदह से सोलह प्रतिशत की अपसाइड में जा चुकी है, जो इन्फोसिस के लिए एक बड़ी अच्छी बात है। अगर हम बात करें इन्फोसिस के चार्ट पैटर्न की भी तो ये मार्केट आज के बाद हमें रिजल्ट देखने मिला था, जिसके कारण कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर हमें कुछ इस प्रकार की डाउनवर्ड पैनिक मूवमेंट दिखी थी। तो दोस्तों ये अभी हमें आज के मार्केट में देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा कि किस प्रकार से आज के मार्केट के अंदर मूवमेंट होता है। एंड अगर आप मार्केट आवर्स के बाद वीडियो देख रहे हो या फिर मार्केट आवर्स के टाइम पर वीडियो देख रहे हो, definitely do let me know in the comment section कि किस प्रकार से आपको मूवमेंट दिखी है इन्फोसिस शेयर के अंदर। आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हो या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, दोनों चीज़ें मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। अगर हम टेक्निकल्स की बात करें तो पी रेशियो थर्टी फाइव का है और अगर हम बात करें इसके टेक्निकल्स की तो आर एस I fifty two और एम एफ I thirty eight पर देखने मिल रहा है, जिसके कारण हमें इसके अंदर वैल्यू बाय करने का अभी भी एक अपॉर्चुनिटी दिखती है। इसके अंदर हमें दिखता है कि आने वाले टाइम में हमें टू थाउजेंड के लेवल्स आराम से अचीव होते हुए देखने मिलेंगे। ये जब इसका बायबैक आया था सत्रह सौ साठ के लेवल तक चले गया था। हालांकि कंपनी ने कहा था कि सत्रह सौ पचास तक लेवल ही हम बायबैक करेंगे, लेकिन सत्रह सौ साठ तक चले गया था। उसके बाद से गिरावट आई है जो लाजमी ही थी इतने बड़े अप साइड मूवमेंट के बाद। इन्फोसिस पर मैंने आपको बताया था, डिटेल एनालिसिस बताई थी कि आने वाले टाइम में इन्फोसिस के ऊपर बड़ी अपडेट, बड़ी उछाल कैसे आ सकती है एंड सारी चीज़ें मैंने आपको एकदम डिटेल में डिस्कस की थी, जो आपको लिंक हमारे ग्रुप के अंदर या फिर हमारे चैनल पर जाके देख लेना। आने वाले टाइम में इन्फोसिस आपको इक्कीस सौ से बाईस सौ के लेवल्स आराम से दिखा सकता है। शॉर्ट टर्म टारगेट मैंने आपको पहले ही बताया दो हज़ार, और आने वाले टाइम में शॉर्ट टर्म टारगेट्स अगर आप दो महीने का पकड़ के चलो तो आपको इक्कीस सौ या फिर बाईस सौ के लेवल्स इन्फोसिस आपको दिखाते हुए देखने मिल सकता है। वन डे के पैटर्न के अंदर स्लीक गिरावट के बावजूद भी हमें कुछ इन्फोसिस का इस प्रकार से चार्ट पैटर्न देखने मिला कि इसके अंदर बाइंग ऑर्डर्स भी लगे हुए हैं। सो दोस्तों डेफिनेटली आज का दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है इन्फोसिस शेयर होल्डर्स के लिए। प्लस इन्फोसिस हमें आज के दिन ही कोई बड़ी अपडेट भी अनाउंस करते हुए देखने मिल सकता है, ऐसा एस्टिमेट्स बता रहे हैं। अगर हम देखें तो सिक्सटी टू परसेंट की डिलीवरी बेसिस पर क्वांटिटी उठाई गई है, जो इन्फोसिस को एक वैल्यू बाय बनाता है long term as well as short term के लिए। तो दोस्तों अगर आपने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा है for the long term purpose, so you know कि इसके अंदर अभी हमें प्रॉफिट बुक करने का तो सोचना ही नहीं है। अभी इसके अंदर एक ब्रेकआउट आने वाला है, तो अगर आप इसके अंदर शॉर्ट टर्म के लिए बने हुए हो तो आप खाली वो ब्रेकआउट का वेट कर लेना। ब्रेकआउट जल्दी ही हमें आते हुए देखने मिलेगा। बाईस सौ और इक्कीस सौ के टारगेट्स आपको जल्दी ही अचीव होते हुए देखने मिलेंगे। जिस तरह से मैंने आपकी अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर पूरा वीडियो के अंदर पूरा टेक्निकल एनालिसिस करके बताया था कि किस प्रकार से हमारा स्टॉक जो है इस जगह पर एक ब्रेकआउट देने की पूरी पूरी एक पैटर्न बना रहा है। Definitely you can watch on that stock and you can get a profit. Still अभी अगर देरी नहीं हुई है, अगर आप टेक्निकल्स को अच्छे से रीड करके इसके अंदर एंट्री ले लेते हो सो आप ब्रेकआउट के लिए इसके अंदर एंट्री लेकर शामिल हो सकते हो। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और मुझे ये बता देना कि आप टेलीग्राम चैनल पे हो या नहीं हो। एकदम फ्री है, सारी चीज़ें आपको फ्री में डिस्कशन मिल रहा है।